नमस्कार दोस्तों, तो देखिए आज आपका बताएँगे संस्कृत का चैप्टर वन मंगलम का इम्पोर्टेंट वीवीआई ऑब्जेक्टिव। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप व्हाट्सएप ग्रुप पे ज्वाइन हो सकते हो, वहाँ पर हम आपको इसका पीडीएफ डाल देंगे। और देखिए आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ये सभी प्रश्न जो है काफ़ी इम्पोर्टेंट और वीवीआई है, क्योंकि ये पहले भी एग्जाम में पूछा गया है, आपका सामने दिखाया गया है। 2022 का सेट सी, 2022 का सेट सी में ये सभी पूछा गया है। तो चलिए एक नंबर में शुरू करते हैं। सत्यस्य मुखम केन पात्रेण ओपिहितम, यानी इसका मतलब होता है सत्य का मुंह किस पात्र से ढका हुआ है। तो सत्य का मुंह जो है ये सोने से ढका हुआ है, ठीक है। ये कहाँ से ढका हुआ है? सोने से ढका हुआ है, ठीक है। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। बी में चलते हैं, जीवों के शरीर रूपी में क्या छिपी हुई है। तो देखिए जीवों के शरीर रूपी में छिपा हुआ है, शरीर में क्या छिपा हुआ है?
आत्मा। आत्मा।
आत्मा, ठीक है। उसके बाद आगे चलते हैं, यथा नद्या स्यंदमानः पुरुष पुमैति दिव्यम पदांश किस उपनिषद का है? तो ये आपका जो है ये मुंडकोपनिषद से है। कहाँ से लिया गया?
मुंडकोपनिषद।
मुंडकोपनिषद, ऑप्शन सी। आगे चलते हैं, केन पंथा विततो देवयानः, देवयान का मार्ग किससे प्रशस्त है? तो देवयान का मार्ग जो है वो सत्य से प्रशस्त है, ऑप्शन सी।
आत्मा से।
अत्येति पद का अर्थ क्या होता है? तो अत्येति पद का अर्थ होता है हमारा पार कर जाता है। मंगलम पाठ का प्रथम मंत्र किस उपनिषद से लिया गया है? तो मंगलम पाठ का प्रथम मंत्र जो लिया गया है वो ईशावास्योपनिषद से लिया गया है। आगे चलते हैं, मंगलम पाठ में कैसे मंत्र जमा किए गए हैं, यानी कैसे मंत्र संकलित है? तो मंगलम में आपका जो है पद्यात्मक है, ऑप्शन नंबर बी। मंगलम पाठ के रचनाकार कौन है? तो मंगलम पाठ के रचनाकार है महर्षि वेद व्यास, ठीक है, ऑप्शन सी। यह संपूर्ण संसार किसके द्वारा अनुशासित है? तो संपूर्ण संसार परमात्मा के द्वारा, ईश्वर के द्वारा अनुशासित है।
परमात्मा का।
उपनिषद में किसकी प्रधानता बताई गई है, यानी किसका महिमा का प्रधानता का गाया जाता है? तो उपनिषद में जो है ये आपका परम पुरुषस्य, ठीक है, परम पुरुषस्य। आगे चलते हैं, मंगलम पाठ में कितने मंत्र हैं?
मंगलम पाठ में कितने मंत्र हैं? तो मंगलम पाठ में पाँच मंत्र है।
पाँच
पाँच का संस्कृत होता है पंच।
पंच।
सत्यमेव जयते किस उपनिषद का मंत्र है? तो सत्यमेव जयते जो है ऑप्शन सी मुंडकोपनिषद।
मुंडको
मुंडकोपनिषद। हिरण्यमेन पात्रेन ब्लैंक दृष्टिये यह मंत्र किस उपनिषद से लिया गया है? तो यह मंत्र जो आपका लिया गया है ये आपका हो जाएगा ईश्वास ईश्वास्योपनिषद, क्योंकि आपको बताए थे ना पहला जो है वो क्या ईश्वास्योपनिषद से लिया गया और ये पहला में ही है, ठीक है।
सत्य कठोपनिषद
मंगलम पाठ में कुल कितने मंत्र है? पाँच। सत्य का मुंह किससे ढका हुआ है?
हिरण्मय पात्रमय पात्र
हिरण्यमय पात्र से, ठीक है, हिरण्यमय पात्र से। महतो महियान कह, महतो महियान कह, तो महतो महियान ब्रह्मा, ठीक है, ब्रह्मा।
ब्रह्मा
आगे चलते हैं सत्रह नंबर में अनोह अन्यान कह, तो अनोह अन्यान ये भी हो जाएगा ब्रह्मा।
ब्रह्मा
ये देखिए अठारह नंबर का प्रश्न जो है ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है, अठारह एक दो तीन बार, ठीक है। कौन नहीं जीत प्राप्त करता है, यानी किसकी विजय नहीं होती है?
है सत्य के
तो असत्य की विजय कभी नहीं होती है। कह महत्व महियान अस्ति, यानी कौन सबसे अधिक ऊपर है, ठीक है, तो कौन सबसे अधिक ऊपर है? तो ब्रह्मा।
ब्रह्मा
कौन जीतता है? तो बताइए कौन जीतता है? सत्य जीतता है। हमेशा कौन जीतता है?
सत्य।
सत्य जीतता है। स्वर्णमय पात्र से किसका मुंह ढका हुआ है?
सत्य से
सत्य का। अनोर नियान ब्लैंक महियान पद्यांश के रिक्त स्थान में कौन सा पद भरा जाएगा? तो इसमें आपका होगा महतो, ठीक है।
महतो
आगे चलते हैं ट्वेंटी थ्री में, यथा ब्लैंक स्यंदमाना समुद्र नद्या, जहाँ नदी है वहीं से समुद्र बनता है, क्योंकि नदी नहीं तो समुद्र भी नहीं।
मिल जाता
आगे चलते हैं, तमेव ब्लैंक मृत्यु मेति, तमेव ब्लैंक मृत्यु मेति, तो ये आपका हो जाएगा विदित्वा। ब्राह्मणः मुखः केन आच्छादितमस्ति, यानी ब्राह्मण मुखः किसका यानी हटाते हैं तो पात्रेन, ठीक है, ये आपका क्या हो जाएगा पात्रेन। मंगलम पाठ कहाँ से लिया गया है? तो मंगलम पाठ जो है उपनिषद से लिया गया है।
उपनिषद से
अनोरनियान महतो ब्लैंक महिमान मात्मनः मंत्र किस उपनिषद से लिया गया है? तो ये आपका कठोपनिषद से लिया गया है। नदियां नाम और रूप को छोड़कर किसमें मिलती है? देखिए मान लीजिए कि ये समुद्र है, ये इतना बड़ा क्या है?
समुद्र में समुद्र
इधर से गंगा नदी आ रहा है, इधर से यमुना आ रहा है, इधर से ब्रह्मपुत्र आ रहा है। ये सभी अभी गंगा है, ये यमुना है, ये ब्रह्मपुत्र है, लेकिन जैसे ही वो समुद्र में मिला सबका नाम खत्म, सबका रूप खत्म, वो बन गया क्या?
बदल समुद्र में
समुद्र बन गया। तो अपना क्या कहाँ मिलेगा?
समुद्र में
समुद्र में, ऑप्शन ए। ठीक है, आगे चलते हैं उनतीस नंबर में, महान से भी महान क्या है? महान से भी महान क्या है? तो देखिए ये आपका हो जाएगा आत्मा।
देवता
ठीक है, महान से भी महान क्या है? आत्मा। छोटे से भी छोटा और बड़े से भी बड़ा क्या है? छोटे से भी छोटा और बड़े से भी बड़ा आत्मा।
आत्मा।
नदियां समुद्र में कैसे मिलती है?
नाम रूप
नाम को छोड़कर, रूप को छोड़कर, नाम और रूप के साथ गलत है, तो ये दोनों देखिए ऑप्शन डी में है, नाम और रूप को छोड़कर।
नाम रूप दोनों छोड़कर
देव मार्ग का विस्तार कैसे होता है? तो देखिए देव मार्ग का विस्तार होता है सच्चाई से, सत्य से। वेदः मेतम पुरुष ब्लैंक विद्यते नाथम, यह मंत्र किस उपनिषद से लिया गया है? तो ये मंत्र आपका लिया गया है श्वेता श्वेतरोपनिषद से।
कठोपनिषद
ठीक है, आगे चलते हैं। सर्वत्र परम पुरुष, एक मिनट, कहाँ पर थे? थर्टी फोर नंबर में सर्वत्र परम पुरुष परमात्मा का क्या किया गया है? सर्वस्व परम पुत्र परमात्मा का गुणगान किया जाता है। क्या किया जाता है?
गुणगान।
आत्म काम ऋषिगण किसके निकट पहुँचे? तो ऋषिगण किसके निकट पहुँचे?
सत्य
सत्य के। ठीक है, कौन अपने नाम रूप से विमुक्त होता है? तो विद्वान।
विद्यमान
विद्वान अपने नाम और रूप से विमुक्त होता है, वो अपना ज्ञान के लिए जाना जाता है। वो कैसे जाना जाता है?
ज्ञान के लिए।
ज्ञान के लिए। आत्मा के स्वरूप एवं निवास का वर्णन किस दोहे में किया गया है? तो ये आपका दूसरा दोहा में किया गया था।
पता नहीं नहीं पता
सत्य के महत्व को बतलाया गया है, तो सत्य के महत्व को बतलाया गया है तृतीय दोहे में।
पता तृतीय
जीव एवं आत्मा के बारे में किस दोहे में बताया गया है? तो चौथा दोहे में। ठीक है, आत्मा मनुष्य की हृदय रूपी गुफा में अवस्थित है।
पंथ
तो इस प्रकार से देखिए आज हमने आपको एक्सरसाइज वन का, जिसका नाम था मंगलम, मंगलम का टोटल इम्पोर्टेंट वीवीआई ऑब्जेक्टिव हमने आपको कंप्लीट करवा दिया।
एक
अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप व्हाट्सएप पे आ सकते हो, वहाँ पर और भी आपको जानकारी मिलती रहेगी।
वेरी वेरी इम्पोर्टेंट वेरी
और अगर इसी प्रकार से अगर आप हर सब्जेक्ट का, हर चैप्टर का हिंदी
छोटा छोटा।
कल बाल कटे कै बाल कटेगा कल
व्याकरण, संस्कृत व्याकरण पूरा एग्जाम का तैयारी करना चाहते हो तो आप चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर लीजिए।
कल हम जाएँगे कटवा बड़ा तिकड़ो है बड़ा।
मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद।